खबर अजमेर के नसीराबाद क्षेत्र से है, जहां पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने राहुल गांधी का जन्मदिन मनाया। कांग्रेस युवा नेता अशोक गुर्जर के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने केक काटकर खुशियां मनाई। इस मौके पर शहर में मास्क बांटकर लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग की पालना की अपील भी की गई, तो वहीं हाउसिंग बोर्ड में पौधे लगाए गए और सीएचसी में मरीजों को फल वितरित किए गए। इस दौरान चेयरमैन शारदा गोमा, इरफान खान, प्रशांत मेहरा, राहुल गुर्जर, यश गुर्जर सहित दर्जनों कार्यकर्ता उपस्थित रहे। खबर बांदीकुई के बडियाल कला क्षेत्र से है, जहां कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी के जन्मदिन के मौके पर विधायक जीआर खटाना के निर्देश पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस मौके पर सीएचसी में corona योद्धाओं का सम्मान किया गया। इस दौरान डॉक्टर अनूप शुक्ला, युवा कांग्रेस नेता सियाराम रलावता, रघुवीर सिंह राजपूत, लालाराम बैरवा, धारा सिंह रलावता, प्रकाश बैरवा सहित चिकित्सा कर्मी भी उपस्थित रहे। खबर डूंगरपुर के आसपुर क्षेत्र से है, जहां कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी के जन्मदिन पर सीएचसी में कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस मौके पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने गलवान हमले में शहीद हुए भारतीय जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित की और साथ ही में corona योद्धाओं का पुष्प वर्षा कर स्वागत किया। इस दौरान ब्लॉक अध्यक्ष करण सिंह चौहान, गजेंद्र सिंह, दिग्पाल सिंह इत्यादि मौजूद रहे। खबर टोंक के देवली से है, जहां corona के बढ़ते हुए संक्रमण को रोकने के लिए चिकित्सा विभाग पूरी तरीके से सतर्क है। इसी के चलते चिकित्सा विभाग ने ज्यादा से ज्यादा रैंडम सैंपलिंग के लिए अभियान चला है। इसके तहत क्षेत्र के ग्रामीण क्षेत्रों में रोजाना सैंपलिंग की जा रही है। आपको बता दें कि चिकित्सा विभाग ने रोजाना 500 से 700 लोगों के सैंपल इकट्ठा करने का लक्ष्य रखा है। खबर Jaipur के बस्सी से है, जहां तहसीलदार प्रेमराज मीणा ने तुंगा थाना क्षेत्र में चल रहे मनरेगा कार्य का निरीक्षण करते हुए मजदूरों के हितों को लेकर बातचीत की। उन्होंने बताया कि मनरेगा योजना के तहत जरूरतमंद लोगों को रोजगार देकर सरकार ने आर्थिक मदद पहुंचाई है, तो वह भी सभी मजदूरों के लिए उपयुक्त पेयजल, छाया और मेडिकल सेवाएं भी उपलब्ध कराई गई है। खबर सिरोही के शिवगंज से है, जहां एएन अनिल माथुर ने ग्रामीण क्षेत्रों का दौरा कर मनरेगा कार्यों का निरीक्षण किया। इस दौरान एएन माथुर ने तालाब खुदाई कार्य का अवलोकन किया, साथ ही में कार्यस्थल पर मजदूरों की समस्याओं से भी रूबरू हुए। इस मौके पर कनिष्ठ सहायक पूराराम मीणा, मनादर सरपंच सुमित्रा देवी रावल समेत कई लोग उपस्थित रहे।
खबर पाली के बालिक क्षेत्र से है, जहां पर बेड़ा ग्राम पंचायत की बालिका उच्च माध्यमिक स्कूल के पास मुख्य मार्गों पर लगे गंदगी के ढेर हटवाए गए। आपको बता दें कि नियमित करने की मांग को लेकर सफाई कर्मचारियों ने कार्य बहिष्कार कर दिया। इसके बाद सरपंच भागीरथी मीणा और ग्राम विकास अधिकारी सुमित कुमार ने जेसीबी और ट्रैक्टरों की मदद से गांव में साफ सफाई के कार्य करवाए। अब खबर भीलवाड़ा के बिजौलिया क्षेत्र से है, जहां तिलस्वा गांव की चारागाह भूमि में मकान बनाते समय पत्थर के नीचे युवक के दबने से मौत होने के बावजूद प्रशासन सतर्क नहीं है। दबंग लोगों ने तहसील कार्यालय के पीछे स्थित चारागाह जमीन पर अवैध अतिक्रमण कर रखा है, लेकिन प्रशासन की अनदेखी के चलते दबंग लोगों का दुस्साहस बढ़ता ही जा रहा है। खबर श्रीगंगानगर के घड़साना से है, जहां पर सरकारी संपत्ति पर अवैध तरीके से अतिक्रमण का मामला सामने आया। दरअसल इस सरकारी जमीन पर पिछले कई दिनों से अतिक्रमणकारियों ने अवैध रूप से कब्जा कर लिया और अब इस जमीन का किराया भी वसूला जा रहा है। गौर करने वाली बात इसमें यह है कि प्रशासन अब तक पूरे मामले में आंखें मूंदे बैठा है। अलवर के माजीकला इलाके में गोचर भूमि पर धड़ल्ले से अवैध खनन किया जा रहा है। खनन माफियाओं के हौसले भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं। पुलिस प्रशासन के प्रति कोई भी भय नहीं है। रोजाना सैकड़ों की संख्या में भूमाफिया खनन कर मिट्टी लाने में जुटे हैं। ग्रामीणों का इस पर आरोप है कि अधिकारियों से बार बार इसकी गुहार लगाई गई, लेकिन इस मामले में कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। आपको बता दें कि गौचर भूमि अपनी अलग से पहचान रखती है और वन्य जीवों की संरक्षण स्थली भी मानी जाती है। खबर सिरोही के रेवदर क्षेत्र से है, जहां जिरावल गांव में एक दंपति पर भालू ने अचानक हमला कर दिया। हमले में प्रकाश वैष्णव और उसकी पत्नी जनक कुमारी दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें बेहोशी की हालत में कालंद्री सीएचसी में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टर सुमेर सिंह भाटी के नेतृत्व में उनका इलाज किया गया।
पुलिस की हिरासत से हिस्ट्री शीटर को छुड़ाकर ले गए बदमाश। बदमाशों ने भांकरोटा पुलिस पर हमला भी किया। इस पर पुलिस वाहन को भी बदमाशों ने टक्कर मार दी और बदमाश जो थे वो फरार हो गए हिस्ट्री शीटर राजेश को लेकर। आपको बता दें कि हिस्ट्री शीटर राजेश और अन्य के खिलाफ पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है और इसी संदर्भ में कुछ आरोपियों को हिरासत में भी लिया। Jaipur के महापुरा चौराहे के पास की ये पूरी घटना। झालावाड़ जिले के खानपुर में एक ढाबे पर आधा दर्जन बदमाशों ने हमला कर एक कर्मचारी की हत्या कर दी। हमले में यहां कार्य करने वाले जानकीलाल की मौके पर ही मौत हो गई और एक अन्य कर्मचारी घायल हो गया। फिलहाल घटना के जो कारण है उनका खुलासा नहीं हो पाया। ये वारदात जो है वो खानपुर मेगा हाईवे के पास बीएड कॉलेज के पास में हुई है। मामले की पड़ताल डीएसपी भंवर सिंह हाडा को इसकी जिम्मेदारी सौंपी गई है। खबर पाली के मारवाड़ जंक्शन क्षेत्र से है, जहां सिरियारी थाना पुलिस ने शराब के ठेके पर चोरी करने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया। इस मामले में पुलिस ने तीन शातिर आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इसके बाद आरोपियों ने पुलिस की पूछताछ में कई वारदातों में अपनी संदिग्धता कबूल की है। आपको बता दें कि आरोपियों ने पिछले दिनों शराब के ठेके से 60 पेटी शराब चोरी की। ऐसे में पुलिस की विशेष टीम ने आरोपियों को धर दबोचा। फिलहाल तीनों ही आरोपियों से पुलिस की पूछताछ जारी है। खबर जैसलमेर के रामदेवरा से है, जहां बाइक स्लिप होने के कारण पति पत्नी घायल हो गए। घायलों को पोखरण चिकित्सालय लाया गया, जिसके बाद गंभीर अवस्था में दोनों को जोधपुर के लिए रेफर किया गया। आपको बता दें कि दोनों बाइक पर सवार होकर अपने गृह जिले नागौर जा रहे थे। इसी दौरान सरनायन फाटा के पास ओवरब्रिज पर उनकी बाइक जो थी वो स्लिप हो गई। इसके कारण दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए। टोंक के निवाई में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। यहां पर दो बाइकों की आपस में जबरदस्त भिड़ंत हो गई, जिसमें चार लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। बरौली थाने के हेड कांस्टेबल ने बताया कि पहाड़ी गांव के पास ये हादसा हुआ। इसमें चार लोग गंभीर रूप से घायल हो गए तथा सभी घायलों को एसएमएस हॉस्पिटल के लिए रेफर किया गया, जिसमें एक युवक ने इलाज के दौरान अपना दम तोड़ दिया।
खबर बांदीकुई के उन बड़ा गांव से है, जहां युवक पप्पू राम सैनी की करंट लगने से मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक युवक ट्यूबवेल बदलने चलाने खेत पर गया, जब करंट लगने से उसकी मौत हो गई। सूचना पर पुलिस ने बांदीकुई अस्पताल में पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों को सौंप दिया है। खबर अजमेर के बांदरवाड़ा से है, जहां भिनाय पुलिस ने बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया। यहां पुलिस ने मादक पदार्थ तस्करी रोकने के लिए विशेष अभियान चलाकर दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। साथ ही आरोपियों से भारी मात्रा में डोडा पोस्त भी बरामद किया। पुलिस की ओर से जब्त किए गए इस माल की कीमत करीब एक करोड़ रुपए बताई जा रही है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार ये आरोपी जैविक खाद की आड़ में मादक पदार्थों की तस्करी कर रहे थे। इसकी सूचना पर पुलिस ने आरोपियों को धर दबोचा। खबर टोंक के देवली क्षेत्र से है, जहां डाबर कला गांव के समीप बजरी माफियाओं ने एसआईटी की टीम पर हमला करने का प्रयास किया। इस हमले के बाद टीम ने बिना सुरक्षा प्रबंध के बजरी माफियाओं पर कार्रवाई का बहिष्कार किया। टीम के सदस्य रामलाल मीणा ने बताया कि डाबर कला के पास डंपर पकड़ने के बाद कार में सवार कुछ लोगों ने हमले का प्रयास किया और आरोप लगाया कि देवली पुलिस को सूचना देने के बावजूद कोई कार्रवाई नहीं की गई। खबर अलवर के लक्ष्मणगढ़ से है, जहां पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम देते हुए एक शातिर गौ तस्कर को गिरफ्तार किया है। इस दौरान पुलिस की टीम ने आरोपी से चार गौवंशों को मुक्त करवाया। आपको बता दें कि साथ ही में आरोपी से देशी कट्टा और एक पिकअप भी जब्त की गई है पुलिस के द्वारा। बताते जाएं कि इन दिनों गौ तस्करी की घटनाओं को रोकने के लिए पुलिस प्रशासन लगातार मुस्तैद बना हुआ है। खबर दौसा के लालसोट से है, जहां भारत चीन विवाद को लेकर लोगों में आक्रोश व्याप्त है। इस दौरान मंडवारी गांव में ग्रामीणों ने चीनी उत्पादों का बहिष्कार कर दिया। इसी के साथ चीन के राष्ट्रपति का पुतला फूंककर अपना आक्रोश व्यक्त किया। इसके अलावा चीन के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की भी उन्होंने मांग की है।
गलवान घाटी में हुई हिंसक झड़प को लेकर चौक के निवाई में लोगों ने अपना आक्रोश व्यक्त किया। इस दौरान बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने रैली निकाली। साथ ही में चीनी उत्पादों का बहिष्कार करते हुए राष्ट्रपति शी जिनपिंग का पुतला भी फूका। इसके अलावा बजरंग दल की ओर से चाइनीज ऐप डिलीट करने का अभियान अब चलाया जाएगा। भारतीय सैनिकों पर हुए हमले को लेकर एबीवीपी ने बांदीकुई में अंबेडकर सर्कल पर चीनी सामान का बहिष्कार किया और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग का पुतला, पुतला फूका। नगर मंत्री चित्रांशु सैनी ने कहा कि गत दिनों चीन के साथ विवाद में भारतीय सैनिक शहीद हो गए। इन्हें सच्ची श्रद्धांजलि चीन का सामान बहिष्कार करके दी गई। इस दौरान दीपक सैनी, गजनेश, वीरेंद्र कुमार सहित अन्य कार्यकर्ता उपस्थित रहे। Jaipur के कोटपुतली में भी चीन के खिलाफ लोगों में आक्रोश व्याप्त है। यहाँ विभिन्न स्थानों पर चीन के खिलाफ विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। इसके तहत बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद ने भी अलग अलग जगहों पर चीनी सामान की होली जलाकर लोगों से चाइनीज उत्पादों के बहिष्कार की अपील की। खबर टोंक के निवाई से है, जहाँ कृषि उपनिदेशक महेश शर्मा ग्रामीण क्षेत्रों के दौरे पर रहे। इस दौरान कृषि उपनिदेशक ने खाद बीज की दुकानों का औचक निरीक्षण किया, जिससे कि दुकानदारों में हड़कंप मच गया। इस दौरान उन्होंने दुकानों से विभिन्न फसलों के बीजों के सैंपल्स लिए और ये सैंपल जांच के लिए लेबोरेटरी भी भेजे गए। खबर बारह के शाहबाद क्षेत्र से है, जहाँ किसान महापंचायत ने उपखंड अधिकारी को ज्ञापन सौंपा और विभिन्न समस्याओं के समाधान की मांग की। किसानों ने बताया कि पिछले साल चौपट हुई फसलों का अभी तक मुआवजा नहीं मिला। इसी के चलते किसानों को आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ रहा है। खबर जालौर के सांचौर से है, जहाँ आसमान से गोलाकृति की एक धातु गिरने से हड़कंप मच गया। मामले की सूचना के बाद प्रशासनिक अमला मौके पर पहुँचा और पूरे घटनाक्रम की जानकारी ली। साथ ही में प्रशासन ने इस धातु को उल्का पिंड बताते हुए आगे की कार्रवाई शुरू की है।
खबर पाली के सुमेरपुर क्षेत्र से है, जहां नायब तहसीलदार ओम प्रकाश सरगरा ने नोवी और बांकली स्थित गौशालाओं का निरीक्षण किया। इस अवसर पर महावीर गौसेवा समिति में पंजीकृत 205 के स्थान पर 200 गोवंश ही पाए गए। साथ ही छाया पानी सहित कई अन्य अव्यवस्थाएं भी पाई गई, जिस पर नायब तहसीलदार ने तुरंत दिशा निर्देश दिए। इसी मौके पर बांकली में कबीर गौशाला का भी निरीक्षण कर उन्होंने व्यवस्थाओं का जायजा लिया। इस दौरान पटवारी सुरेंद्र सिंह, सुरेश कुमार ओझा, पशुधन सहायक ठाकुर मीणा समेत गौशाला कमेटी सदस्य उपस्थित रहे। चलिए फिलहाल के लिए गांव की दुनिया के आज के सफर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए A1TV। नमस्कार।